नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है उनतीस नवंबर सोमवार शाम सवा पाँच बजे राजस्थान की बड़ी खबरें। संसद की विंटर सेशन के पहले दिन ही कृषि कानून वापसी बिल दोनों सदनों में पास हो गया है। यह बिल अब राष्ट्रपति के पास भेजा जाएगा। केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने राज्यसभा में यह विधेयक पेश किया। इसके तुरंत बाद ही विपक्षी दलों ने हंगामा शुरू कर दिया। विपक्ष के हंगामे के बीच ही बिल राज्यसभा में पास हुआ। वहीं लोकसभा कल सुबह 11 बजे तक के लिए स्थगित कर दी गई है। लोकसभा में विंटर सेशन शुरू होते ही कृषि मंत्री तोमर ने कृषि कानून वापसी का बिल पेश किया, जो पास भी हो गया। इसके बाद कांग्रेस समेत अन्य विपक्षी दलों ने कानून वापसी पर चर्चा की मांग को लेकर हंगामा शुरू कर दिया। डूंगरपुर में एक लाख से ज्यादा किसानों की फसलें खराब हो गई। 25 करोड़ रुपए से ज्यादा का नुकसान हुआ है। प्रशासन ने रिपोर्ट बनाकर सरकार को भेजी है। सरकार ने 33% या इससे अधिक के नुकसान पर ही मुआवजे का प्रावधान रखा है। मानसून में औसत 30 इंच से कम बारिश से बोई फसलों की उपज नहीं मिली। कलेक्टर सुदेश कुमार ओला ने बताया कि डूंगरपुर जिले में औसत बारिश 750 एमएम है। इस बार सागवाड़ा, गलियाकोट और साबला तहसील क्षेत्र में औसत से कम बारिश होने से खरीफ की फसल सूख गई या खराब हो गई। राज्य सरकार ने नुकसान का आकलन करने के निर्देश दिए थे। राजस्थान में विपक्ष ने डीएपी और यूरिया खाद वितरण को लेकर भी सरकार को घेरना शुरू कर दिया है। उपनेता प्रतिपक्ष राजेंद्र राठौड़ ने कहा कि केंद्र सरकार ने राज्य में मांग से ज्यादा डीएपी और यूरिया खाद भेजी, मगर गहलोत सरकार की अव्यवस्थाओं के चलते किल्लत बनी हुई है। राठौड़ ने बताया कि राज्य सरकार ने केंद्र सरकार से 2 लाख मैट्रिक टन डीएपी और यूरिया खाद की मांग की। केंद्र सरकार ने 2,35,000 मैट्रिक टन राजस्थान को दी। इसके बाद भी राज्य सरकार की अव्यवस्थाओं के चलते अब तक केवल 1,74,000 मैट्रिक टन का ही वितरण हो पाया है। राजस्थान में 1 दिसंबर से पूर्वी हिस्सों में बारिश का दौर शुरू होगा। उदयपुर, कोटा, अजमेर, जयपुर और भरतपुर संभाग में 2 से 5 दिसंबर के बीच बौछारें पड़ सकती हैं। 1 से 4 दिसंबर तक प्रदेश में पूर्वी हिस्सों में बादल छाएंगे। इससे दिन के अधिकतम तापमान में गिरावट होगी और सर्दी बढ़ेगी। मौसम विभाग ने इस बीच कहीं-कहीं ओले गिरने की भी चेतावनी दी है। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने राजस्थान लोक सेवा आयोग अजमेर मुख्यालय परिसर में 3 करोड़ 73 लाख रुपए की लागत से बनने वाले हाईटेक नए भवन का वर्चुअल माध्यम से आज शिलान्यास किया। आयोग परिसर स्थित हुए इस कार्यक्रम को श्री गहलोत ने जयपुर से वर्चुअली संबोधित किया। लोक सेवा आयोग की स्थापना जिस मकसद से की गई, उसे वर्तमान आईटी युग में हर संभव पूरा करने की प्रेरणा देते हुए गहलोत ने कहा कि नौकरी अथवा साक्षात्कार में देरी से अभ्यर्थी परेशान होते हैं, लिहाजा आयोग को नवाचार के माध्यम से समयबद्ध काम पूरा करना होगा।
आयोग का सालाना कैलेंडर सभी में विश्वास पैदा करेगा, क्योंकि यह बच्चों की जिंदगी का बड़ा सवाल होता है। ऑल राजस्थान देशवाली विकास बोर्ड एवं शोध संस्थान के चुनाव में कुचिल सरपंच और शाहिद अली अध्यक्ष निर्वाचित घोषित किए गए। अजमेर के रामसर में रविवार को हुए चुनाव के बाद निर्वाचन अधिकारी डॉक्टर शौकत अली ने श्री शाहिद के अलावा रामजान खां उपाध्यक्ष प्रथम, गुलजार मोहम्मद उपाध्यक्ष द्वितीय, बदरुद्दीन खान सचिव, एमडी इकबाल को कोषाध्यक्ष निर्वाचित घोषित किया गया। कोरोना का नया वेरिएंट आने के बाद चिकित्सा विभाग हरकत में आ गया है। चित्तौड़गढ़ कलेक्टर ने स्वास्थ्य विभाग के अधिकारियों को ज्यादा से ज्यादा वैक्सीनेशन करने को कहा है। अधिकारियों को एक हफ्ते का अल्टीमेटम दिया गया है। लापरवाही करने वालों के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। मध्य प्रदेश सीमा से सटे बांसवाड़ा के पाटन थाना क्षेत्र के गांवों में अवैध हथियारों का चलन बढ़ा है। यह हथियार समीपवर्ती मध्य प्रदेश के कई इलाकों से यहां पहुंच रहे हैं। इनका उपयोग लूट और चोरी जैसी वारदातों में होने की भी जानकारी है, लेकिन स्थानीय पुलिस इस तरह से बड़ी संख्या में अवैध हथियारों के होने की बात से इनकार कर रही है। दूसरी ओर सच ये है कि अवैध हथियारों की मूल कड़ी तक पहुंचने के लिए बीते कई दिनों से क्षेत्र में दबिश दे रही है। तीन बार तो पुलिस बॉर्डर वाले गांवों तक भी पहुंच चुकी है। अजमेर में बैंक ऑफ बड़ौदा एटीएम से 8 लाख रुपए के लूट के मामले में सीसीटीवी के आधार पर पुलिस आरोपियों की तलाश कर रही है, लेकिन दो दिन बाद भी पुलिस को कोई सुराग हाथ नहीं लगा है। सीसीटीवी के मुताबिक रात दो बजे तीन लोगों ने बोलेरो के बांधकर एटीएम को उखाड़ लिया। एटीएम के कैश बॉक्स में रखे आठ लाख तैंतीस हजार चार सौ रुपए ले गए। मांगलियावास थाना प्रभारी सुनील बेड़ा ने बताया कि पुलिस मामले की जांच में जुटी है। सार्वजनिक बैंकों के निजीकरण के विरोध में जयपुर में बैंक ऑफिसर्स यूनियन ने पैदल मार्च निकाला। जयपुर के पांच बत्ती से गवर्नमेंट हॉस्टल सर्किल तक पैदल मार्च निकालकर विरोध जताया गया। एआईबीओसी की ओर से बैंक बचाओ देश बचाओ अभियान जो कि 30 नवंबर को नई दिल्ली में समाप्त होगा, जिसमें बैंकों के निजीकरण के खिलाफ जनमत जुटाने के लिए देश के विभिन्न शहरों में पैदल मार्च निकाला जा रहा है। कैटरीना कैफ और विकी कौशल की शादी की तैयारियां लगभग पूरी हो चुकी हैं। इवेंट कंपनियों ने शादी से जुड़ी हर रस्म की रिहर्सल भी कर ली है। वहीं रणथंभौर नेशनल पार्क में शादी में आने वाले गेस्ट को टाइगर सफारी कराने की भी पूरी तैयारियां हो चुकी हैं। खास बात यह है कि शादी को पूरी तरह से गोपनीय रखने के लिए मेहमानों को सीक्रेट कोड दिए गए हैं। विक्की और कैटरीना के अल्फाबेट्स पर सीक्रेट कोड बनेंगे। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे और बड़ी खबरों के साथ।
SBT News की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।